tota palna क्यों पाप होता है? tota palne se घर में धन वृद्धि क्यों होती है? अगर तोता घर में आ जाता है तो यह क्या संकेत देता है? दोस्तों, लाल किताब, पद्म पुराण और शास्त्रों के अनुसार आपको इस vidieo में तोता से जुड़ी बहुत सारी जानकारी देने वाले हैं। तो आप इस vidieo को बिल्कुल आखिर तक देखना कि आखिर tota palna किस स्थिति में पाप माना जाता है और किस स्थिति में तोता आपके घर में धन दौलत की बरसात कराता है। तो दोस्तों, vidieo में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी अनुरोध है कि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ घंटा बटन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे हमारे आने वाले सभी vidieo आप लोगों तक पहुंचता रहे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको लाल किताब के अनुसार बताते हैं कि आखिर tota palna क्यों पाप माना गया है। दोस्तों, किसी भी पशु पक्षी को बंधक बना कर रखना लाल किताब के अनुसार पाप माना गया है। अगर आप किसी भी तोते को पिंजरे में बंद करके रखते हैं और उसके दाना पानी का ख्याल नहीं रखते हैं, उसे समय पर भोजन नहीं देते हैं, तो दोस्तों यह बहुत बड़ा पाप माना गया है। दोस्तों, लाल किताब के अनुसार अगर आपने अपने पास में तोता पाल रखा है तो ध्यान रखें कि तोता एक ऐसा पक्षी है जो आपके घर में हो रहे झगड़े को अपने मन में नोट करता है और आप जिस तरह के शब्दों का, जिस तरह के व्यवहार अपने घर में करते हैं, तोता उसी तरह की हरकतें करने लगता है और इस स्थिति में दोस्तों आपके घर में नकारात्मक ऊर्जाओं का वास हो जाता है। दोस्तों, अगर आप तोते को पिंजरे में रख करके उसे भोजन नहीं देते हैं, समय पे खाना नहीं देते हैं, तो दोस्तों तोता बद्दुआ भी देता है, जो कि दोस्तों आपके पूरे घर को बर्बाद करता है। दोस्तों, लाल किताब के अनुसार सभी लोगों को तोता नहीं पालनी चाहिए, बल्कि लाल किताब के विशेषज्ञों से मिल करके जिसने भी तोता पाल रखा है या फिर आप तोता पालना चाहते हैं तो आप लाल किताब के कुंडली विशेषज्ञों से मिल सकते हैं, उसके बाद ही तोता पाल सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, लाल किताब में तोता पालने को लेकर कई हिदायतें दी गई है और लाल किताब के विशेषज्ञ कई लोगों को उनकी कुंडली को देखकर उन्हें तोता पालने से रोकते हैं, तो वहीं कई लोगों को तोता पालने के लिए भी बोलते हैं। लाल किताब के विश्लेषक कुछ लोगों को ही बुधवार के दिन पिंजरे में तोता पालने की सलाह देते हैं। दोस्तों, चलिए अब आपको बताते हैं लाल किताब के अनुसार अगर आपका व्यापार नहीं चल रहा है तो आपको क्या करना चाहिए। दोस्तों, पिंजरे सहित तोते को खरीद कर अपने घर ले आएं, उसके बाद में उस तोते को आज़ाद कर दें। दोस्तों, कहा जाता है कि वह तोता जितनी दूर तक उड़ कर जाएगा आपका व्यापार उतना ही ज़्यादा चलेगा। दोस्तों, अगर दूसरे भाव में बुध ग्रह है तो ऐसे लोगों को कभी भी बकरी या फिर किसी भी पालतू जानवर को नहीं पालना चाहिए जिसमें तोता भी शामिल है। दोस्तों, चलिए अब आपको वास्तुशास्त्र के अनुसार तोता के बारे में कुछ बातें बताते हैं। दोस्तों, तोता सौभाग्य, लंबी आयु और घर में धन वृद्धि का संकेत देता है। अगर तोता आपके घर के आसपास रहता है तो बहुत ही अच्छा माना जाता है। दोस्तों, जिस घर में भी बीमारी, दरिद्रता बनी रहती है, ऐसे घर में तोते की तस्वीर या फिर तोते की मूर्ति जरूर स्थापित करनी चाहिए। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार तोते का तस्वीर उत्तर दिशा में लगानी चाहिए। दोस्तों, अगर आप उत्तर दिशा में तोते की तस्वीर लगाते हैं तो आपके बच्चे के अंदर पढ़ाई की रुचि बढ़ती है। दोस्तों, फेंग शुई के अनुसार तोता पांच तत्वों वाला संतुलन स्थापित करने में मददगार साबित होता है। तोते के रंग बिरंगे पंख वास्तव में पृथ्वी, अग्नि, जल, लकड़ी और धातु के प्रतीक माना जाता है। अगर घर में इनमें से किसी भी तत्व की कमी हो तो दोस्तों इससे वह दूर हो जाता है। इसलिए tota palna वास्तुशास्त्र के अनुसार बहुत ही शुभ होता है। दोस्तों, चलिए अब आपको बताते हैं पद्म पुराण के अनुसार tota palna kaisa hota hai। दोस्तों, जब भी आप तोते को पालें तो उसका नाम भगवान के नाम पर रखें। दोस्तों, यदि आपका तोता पिंजरे में खुश रहता है तो समझ लीजिए कि आपके घर में आपके घर के सदस्यों को कभी भी राहु, केतु और शनि का वक्र दृष्टि, बुरी नज़र आपके घर के सदस्यों पर नहीं पड़ती है। वहाँ कभी भी अकाल मृत्यु नहीं होता और उस घर में सौभाग्य की वृद्धि होती है। जैसा कि हमने शुकोपाख्यानम ग्रंथ के बारे में एक वीडियो में बताया है, जिसमें आप देख सकते हैं किस तरह से एक घर पर आने वाली घटनाओं को तोता टाल देता है। दोस्तों, अगर पति पत्नी में प्रेम संबंध अच्छा नहीं है तो इसको सुधारने के लिए फेंग शुई के अनुसार तोते के जोड़े को आप अपने घर में स्थापित कर सकते हैं। दोस्तों, तोता का घर में आना बहुत ही शुभ माना जाता है, क्योंकि दोस्तों तोते का संबंध कुबेर से माना जाता है। साथ ही दोस्तों तोता कामदेव का वाहन भी होता है, इस वजह से तोता शुभता का प्रतीक है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में भी इसका संबंध बुध ग्रह से माना गया है और बुध वैभव का प्रतीक होता है। तोता के घर में आने से धन लाभ और व्यापार में तेजी से वृद्धि होने का संकेत माना गया है। साथ ही दोस्तों आपका अटका हुआ धन भी बहुत ही जल्द मिल जाता है। जिस घर में तोता अपने आप आ जाए तो समझिए उस घर के इंसान कोई भविष्य में करोड़पति बन सकता है। तो दोस्तों, आप लोगों को यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद।